गोरकपुर के बियाडी मेडिकल कॉलेज में 60 से ज्यादा बच्चों की मौत के बाद चर्चा में आई डॉक्टर काफिल ने एक बार फिर योगी सरकार पर हमला किया है गोपाल में अपने परिवार के साथ घूमने पहुँचे काफिल खान ने बच्चों की मौत को नरसाहार करार दिया और साथ ही आरुप लगाया कि दस फीसिदी कमीशन नहीं मिलने की वज़ा से ये घट्टा हुई परिवा सेल का जो मालिक था मरीश भंडारी वो भी मेरे साथ जेल में था और वो उसने बताया कि दस पर्शन के मिशन के चकर में मेरा पेमेंट रोका गया था डी जी एमी डॉक्टर केके गुपता और उसवक के प्रिस्पर सेकेटरी जिनके हाथ में पैसा देने का अधिकार था वो जिम्बेदार थे फिलाल जमानत पर चल रहे खान ने आधितनाद पर निशाना साधते हुए कहा कि 13 अगस्त 2017 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितनाद ने उन्हें देख लेने की धम की दी थी काफिल खान की माने तो ऑक्सीजन की आपूर्ती करने वाले ठेकेदार ने बुक्तान के लिए मुख्यमंत्री योगी समेथ 14 पत्र लिखे थे लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ पहला लेटर उसने 6 अपरेल 2017 को लिखा था कि मेरे 20 लाग 40 लाग हो गये मुझे दे दो पैसा ऐसे 14 लेटर उसने लिखे हैं और इंक्लूडिंग इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर इंक्लूडिंग हेल्थ मिनिस्टर अब यह आप सोचिए कि कौन जिम्मेदार है मुझे जहां तक लगता है कि अगर किचन में चाय पत्ती कम हो गई तो जो चाय पत्ती बनाता है वो जादा जिम्मेदार है तो योगी जी इसके बावजूद पैसे नहीं दिये आपको बताने कि बियाडी मेडिकल कॉलिज में 2017 में 10 अगस्त की रात 30 बच्चों की मौत हुई और इसके बाद के दिनों में 34 और बच्चों की मौत हुई इन में से ज्यादा तर बच्चों की मौत कथित तौर पर ऑक्सीजन की आपूर् करता को उसके पैसे नहीं मिलने से रुकी जबकि उत्तर प्रदेश सरकार ने जापानी इंसेफलाइटिस को मौतों का कारण बताया था इस मामले में ततकालीन बाल रोक विशेशक के खान को लापरवाही का आरोपी बाया गया और उन्हें निलंबित कर दिया गया था बाद झाल